Welcome to our channel Civil Inside. तो जैसे कि हमने अपने लास्ट लेक्चर में करा था, टू हिंज आर्चेज में हमने करा था पैराबोलिक के लिए यूनिट लोड पे, ठीक है ना। हमने पैराबोलिक केस करा था पैराबोलिक टू हिंज आर्चेज में कि जब हमारा एक लोड, पॉइंट लोड हमारा जब क्राउन पे होता है, सेंटर पे होता है, तो लेकिन आज का जो हमारा केस होगा उस पर हम करेंगे यूडीएल, जब हमारा पूरे ओवरऑल यूडीएल होता है, ठीक है ना। तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करें। तो अब हम शुरू करते हैं। पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक case, parabolic two hinge arch carrying UDL uniform distributed load होता है। यूडीएल का फुल फॉर्म ऑफ, ये आपको पता होना चाहिए, of intensity W throughout its span, throughout its span, ठीक है ना। ये हमारा केस है कि एक हमें पैराबोलिक टू हिंज आर्च दिया हुआ है, हम अभी बनाते हैं। हमें एक पैराबोलिक टू हिंज आर्च दिया हुआ है, ठीक है ना। ये टू हिंज आर्च हमने बना लिया, जिसपे कि एक यूडीएल दिया हुआ है हमें डबल इंटेंसिटी से। तो ये ऐसे बना लेंगे हम, ये पूरा हमें W, ये कितना दिया हुआ हमें W kilo newton पर मीटर, ठीक है ना। ये हमारे यूनिट्स होते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें वही निकालना है जो हमारा मेन हमेशा से ऑब्जेक्टिव रहा है, हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट, ठीक है ना, H horizontal thrust. अब पहले हम ये डायग्राम एक बार पूरा कर लेते हैं। देखो ये हमारा क्राउन है, मतलब क्राउन से हम यहाँ पे नीचे तक लेके आते हैं, ठीक है ना, सेंटर से। तो ये ऐसे ऐसे लाइन, ये हमारा H होता है सेंट्रल राइज, ठीक है ना, ये हमारा H होता है सेंट्रल राइज। यहाँ पे हमारा H हो गया, ये हमारा R है, ये हमारा H same होता है, हमने पढ़ा हुआ है। अगर आपको ये नहीं, अगर आप सीधा मेरी इस वीडियो पर आए तो एक बार फर्स्ट लेक्चर जरूर चेक करें, हमारा टू इंच आर्चेज का पार्ट 1 होगा, तो उस पर आपको सब समझ आ जाएगा हमने कैसे कैसे हम H H क्यों लिख रहे हैं, वो सब लिख रहे हैं। तो R A R B, इसको ए पॉइंट, इसको बी पॉइंट। अब हमें क्या करना है, देखो अब अगर तो एक मैं आपको ना पहले इसका इक्विवेलेंट बीम बना के दिखाता हूँ, तब हम थोड़ा सा आगे शुरू करते हैं। इसका एक इक्विवेलेंट बीम बनाते हैं जिसपे हमने यहाँ पे P point पे हम इसका क्रॉस सेक्शन लेंगे, ठीक है ना, P point पे, ठीक है ना। P हमारा क्या आएगा, x, y। इसका क्या मतलब हुआ कि हमारा जो हमारा यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है, ये हमारा x हो गया और ये वाला जो हमारा डिस्टेंस होएगा ये हमारा y होएगा। और हमें पता है पैराबोलिक पे y का क्या फॉर्मूला होता है हमारा, 4hx L minus x by L square. ये आपको पता है ना कि हमारा ये y का फॉर्मूला होता है। तो अब हम आगे शुरू करते हैं कि कैसे हमें ये देखना है कि ये इसका क्रॉस सेक्शन वगैरह कैसे निकलेगा। तो पहले हम RA RB निकालने के लिए, RA तो देखो सिंपली आपको पता होना चाहिए कि जैसे कि अगर हम पॉइंट लोड करते हैं तो W/2 होता है, और अगर हम UDL करते हैं तो WL/2 होता है, सिर्फ एक L बीच में जुड़ जाता है जो कि हमारे एंटायर स्पैन की लेंथ होती है, ठीक है ना। तो ये सिंपल एनालिसिस है, ये आप यहाँ पे ना भी दिखाओगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम यहाँ पे सीधा लिख सकते हैं कि हमारा RA क्या है WL/2। ये सिंपली वैसे निकलता है जैसे हमारा वो उसमें निकलता था बीम्स वगैरह में जब हमारा निकलता होता है ना UDL जब हम दिया होता है और हम SFD BMD निकालना है, सेम वैसे निकलेगा, ठीक है। अब आपको एक चीज पता है कि जब हम आंसर शुरू करते हैं तो एक बार हम जरूर लिखते हैं कि MP क्या होता है हमारा मोमेंट ऑफ पूरा ये आर्च हमारा, कि M beam minus H into Y, ठीक है ना, माइनस H into Y, ठीक है ना, ये आपको पता है ना। तो अब M beam हमें निकालना है यहाँ पे, तो हमारा मेन तो सारा हमारा M beam है। तो M beam निकालने के लिए हम आगे देखते हैं, इस शीट को साइड में रखते हैं एक मिनट। हम यहाँ पे ना एक इक्विवेलेंट बीम बनाते हैं इसका ही। देखो इक्विवेलेंट बीम कैसे बनेगा, जो कि हमारा होता है इंडिपेंडेंट ऑफ H। तो देखो ये हमारा A point, ये हमारा B point, तो ये हमारा RA, ये हमारा RB, ठीक है ना। ये सारा हमारा UDL लगा हुआ है W kilo newton पर मीटर पे, ठीक है ना। अब हमने यहाँ से क्रॉस सेक्शन लिया P पे, ठीक है ना, हमने इतना पार्ट लिया, सिर्फ इतना पार्ट लिया है, जिसका कि इसका डिस्टेंस है x, ठीक है ना, इसका डिस्टेंस x हो गया, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट का आप जरूर ध्यान से देखना। देखो जब हमें ये चीज निकालनी होता है RA RB, वो तो आपको पता है। देखो RA RB हमारा कैसे निकलता है, देखो अगर हम UDL पे चलते हैं तो पहले अगर हम सम ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस ले लेते हैं, सॉरी वर्टिकल लेते हैं, हम वर्टिकल लिया हमने, ठीक है ना, वाई एक्सिस पे, वाई पे लिया हमने, तो क्या होता है देखो RA plus RB is equal to WL, ठीक है ना, RA is equal to RB WL minus RB हो जाएगा, ठीक है ना, वैसे होता है। और जब हम यहाँ से B से निकालते हैं तो वो सेम ऐसे ही हो जाता है। देखो RA इस पॉइंट में लिख रहे हो RA ऊपर इंटू एक्स, sorry into L, हम यहाँ पे पूरा एल लेंगे। जब हमने ये RA और RB के लिए निकालना अभी दिखा रहा हूं मैं, ठीक है, इंटू एल, ठीक है ना, R into L, perpendicular distance हो गया ना, यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस माइनस लोड नीचे लग रहा है, ये हमारा सम ऑफ एक्स एक्सिस पे आएगा, ठीक है ना। हमारा लोड नीचे को लग रहा है, मूवमेंट हमने निकाला, सॉरी मूवमेंट एट बी निकाल रहे हैं हम, ये एम है, moment at B minus W into L into L by 2, ठीक है ना। अब जब हम ये देखेंगे तो हमारा क्या आएगा, RA is equal to W, ये एल स्क्वायर होएगा बाई 2, लेकिन एल एक नीचे आ जाएगा, यहाँ से गया तो हमारा RA कितना आता है WL by 2, और अगर आप 1 में से हाफ माइनस करोगे तो तब भी हाफ आता है ना, तो RB हमारा क्या आता है WL by 2। एक बार मैंने आपको रिवाइज कर दिया कि RA और RB हमारा कैसे निकला था, तो मैंने आपको सिंपल यहाँ पे कहा था कि सिंपल एनालिसिस से निकल जाए, ठीक है ना। हमारा ये हो गया। अब हमें क्या निकालना है, MP beam, ये एम बीम बोल दोगे, एम बीम निकालना है जो कि हमारे इक्विवेलेंट बीम से निकलता है। अब ये कैसे करें, देखो हम यहाँ लिखते हैं एम बीम, हमने क्रॉस सेक्शन यहाँ का लिया, ठीक है, तो RA into कितना डिस्टेंस परपेंडिकुलर एक्स, अब माइनस, अब थोड़ी सी देखने वाली चीज है, ठीक है ना। अब देखो यूडीएल तो देखो सब में लगा हुआ है, ठीक है ना। अब हमने सिर्फ इतना पार्ट लिया है, तो मतलब कि हमने इस एक्स डिस्टेंस में डब्ल्यू लिया, ठीक है ना, तो W load into perpendicular distance कितना एक्स, और आपको पता है जब हम यूडीएल लेते हैं तो हम उसको सीजी भी साथ में मल्टीप्लाई करते हैं इंटू एक्स बाई 2, ना कि एल बाई 2 या एल, यहाँ पे एक्स लेंगे, ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस क्वेश्चन का, इस केस का, तो आप जरूर ध्यान रखना कि तो हमें ये एक्स ऐसे लेना है इसके साथ, ठीक है ना। तो अब हमारा अगर हम इसको पूरा आगे से करें तो देखो इसको क्या बनेगा, RA क्या हमारा WL by 2, तो WL by 2 x minus W x square by 2, ये हमारा एम बीम बन गया, और यही हमारा फॉर्मूले में यूज होगा, ठीक है ना। यही निकालना था, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि हमने एक्स में लेना है, ठीक है ना। कई बच्चे एल में भी ले लेते हैं, तो वो प्लीज गलती ना करें इसमें, ये बहुत बड़ी गलती हो जाएगी अगर आपने ये चीज करी तो। अब जैसे कि हमारा ये निकल गया है ना, अब हमें देखो क्या पता है, हमें हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट का फॉर्मूला पता है। अब हम वाई तो हमने यहाँ पे देखो लिख लिया था, वाई तो हमारा ये हो गया, ठीक है, वाई का हमें फॉर्मूला पता है। तो एक बार हम दोनों फॉर्मूला लिख लेते हैं, एक बार हम हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट का फॉर्मूला लिखते हैं, h is equal to integral 0 से एल ले लो, एम बीम है ये, मैं हमेशा से बोलता रहा हूँ हर एक वीडियो में, ये एम बीम है, एम बीम फॉर्मूले में एम बीम होता है, ना कि moment of arch, M P नहीं होता, ठीक है ना। एम बी वाई, हम सीधा D S by D I भी ले सकते हैं और D X by E I भी ले सकते हैं। तो हमने डी एक्स पहले से ले लिया क्योंकि आपको पता है सेम ही होता है, Y square D X by E I, ये हमारा ये हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट के लिए फॉर्मूला आ गया। और हमारा वाई क्या है 4hx L square L minus X। तो ये दो चीजें तो हमें देखो पता ही थी, ठीक है ना, ये आपको याद करना था ये दोनों चीजें, ठीक है ना, ये और ये, और ये चीज हमने निकाल ली। अब हमारे कुछ राय नहीं करने को, अब सिंपल कैलकुलेशन पे भेज है, ठीक है ना। तो अगर हम h उठाते हैं, h हमने उठाया, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसमें ट्रिक्स वगैरह शायद मैं लगा रहा हूँ इसमें, तो आप जरूर देखना, आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, कैलकुलेशन में तो कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ वो थोड़ा सा इसको ईजी बना देता है। जैसे h equal to लिखा, अब 0 से L, ठीक है। अगर आप इसमें देखोगे ना तो चलो पहले हम इसमें डाल देते हैं पूरा ये, चलो इसमें डाल दिया हमने ये WLX by 2 minus WX square multiply में y 4hx by L square, ये पूरा मल्टीप्लाई में L minus x dx, EI और EI cut गए, ठीक है ना, क्योंकि यूनिफॉर्म लेके चल रहे हैं हम हर एक केस में, ठीक है। अब डिवाइड बाय, ये तो हमारा न्यूमरेटर था, अब डिनोमिनेटर 0 से L Y square, ठीक है ना, 4hx by L square L minus x का होल स्क्वायर dx, ठीक है। अब ये चीज आ गई ना। अब हम हर एक पार्ट में आपने देखा होगा मेरे पहले लेक्चर में मैंने न्यूमरेटर अलग लिया, डिनोमिनेटर अलग लिया, लेकिन हम इसमें इस केस में हम ये चीज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये आप पहले वाले केस में भी कर सकते हो, लेकिन ये मुझे ज्यादा ठीक लगा कि इस केस में करना चाहिए, दूसरे केसेस में नहीं, क्योंकि वहां पे आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है। तो एक बार हम दोबारा से वो x दोबारा लिखते हैं यहाँ पे ना, फिर आपको क्लियरली समझ आएगा। देखो 0 से L WLX by 2 minus WX square, ठीक है ना, 4hx by L square L minus x dx, ठीक है ना, डिवाइड बाय 0 से L Y square लिखना सिर्फ 4hx by L square L minus x का ये होल स्क्वायर हो जाएगा पूरा और dx, ठीक है ना। अब इसमें क्या चीज ट्रिक जो मैं यूज कर रहा हूँ इसमें, कि आप ना कॉमन ले लो, ये इनमें से जो जो चीजें कॉमन आती है ना वो एक बार लो आप। देखो अगर हम ये चीज लेते हैं कॉमन, तो अगर आप देखोगे इसमें से देखो कॉमन और कांस्टेंट, दो चीजें याद रखना, कॉमन और एक कांस्टेंट, मतलब कांस्टेंट ही बाहर निकालने एक तरह के कांस्टेंट, ठीक है ना। कांस्टेंट देखो इसमें क्या निकलता है, देखो सारा कुछ मल्टीप्लाई में है, देखो यहाँ से 4 निकल सकता है, तो सबसे पहले हम 4 निकालते हैं, ठीक है। अब इसके बाद निकल सकते हैं यहाँ पे W, देखो पहले इसमें से कॉमन निकलेगा फिर W बाहर, ठीक है, W और क्या निकल सकता है, अगर हमने यहाँ से 4 निकाला तो H भी तो है, सेंट्रल राइज जो कि हमारा कांस्टेंट है, तो ये निकल गया। अब ये ऊपर वाले तो सारे क्लियर हो गए, अब नीचे वाले L square 2L square दोनों ही निकल जाएगा, कांस्टेंट है, ठीक है। L भी हमारा इंटायर स्पैन भी कांस्टेंट है, तो 0 से L ये अब अंदर क्या बचा, अब ये देखना। देखो अब मैं बताता हूँ आपको, देखो हमने इसमें से W निकाला, ठीक है ना, इसमें से हमने W निकाला और ये ऐसे रखता है LX minus x square, ठीक है ना। यहाँ पे हमने क्या रखा है LX minus x square, इसमें से ये रह गया और इसमें से क्या रह गया, x बाहर है। अगर हम अंदर ही लेके आए तो LX minus x square, ठीक है ना, कुछ ऐसे ही रहेगा, ये बीच में नहीं है, ये हमने इसको माइनस ये x अंदर ही ले गए तो x LX x square, ये दोनों सेम हो गए ना। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, चलो ये ऐसे रखते हैं हम, ये वाली चीज हमने ऐसी रखी dx। अब नीचे हम क्या निकाल सकते हैं, देखो स्क्वायर में है तो ध्यान रखना स्क्वायर में है तो हम कैसे निकाल सकते हैं इसमें, देखो 4 का 16 हो जाएगा, 4 का स्क्वायर एच स्क्वायर, ठीक है, और तो ऊपर कुछ नहीं निकलेगा, बाय एल स्क्वायर निकलेगा, लेकिन वो स्क्वायर है तो L4। अब अंदर क्या बचेगा, देखो 0 से एल लेके गए तो x L minus x, और इस ये भी स्क्वायर और ये भी स्क्वायर। अब आप ध्यान से देखो ये और ये टर्म सेम ही नहीं है। अगर हम इसे वो करें थोड़ा सा और आके लेके जाएं तो इस इक्वेशन को आप देखोगे तो हम देखो x और x एक बार कॉमन ले लेते हैं, देखो x square, ठीक है, और हमारा L minus x square भी आ जाएगा, तो ये सेम ही तो हो गया। देखो इसमें से x निकाला, अगर इसमें से x निकाला तो L minus x square, और इसमें से भी x निकाला तो L minus x square, L minus x square, L minus x square square हो गया और x से x square हो गया, तो ये तो हमारा सेम ही बन गया ना, है ना। कोई भी वैल्यू डालो ये सारा सेम है। देखो 0 से L है इंटीग्रल, तभी इसमें हमने 2 बाहर निकाल के L/2 नहीं करा जैसे हम नॉर्मल अपने केसेस में करते आ रहे हैं। तो अब यहाँ से सिंपली क्या इससे होगा, ये ऐसे और ये कट गया, है ना, इजी, बस यहीं पे खत्म हो गया स्टेप। अब आपके पास क्या बचता है यहाँ पे, 4WH by 2L square divide by 16h square by L4। देखो कहीं कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ी, ना ही कहीं इंटीग्रल, ये सबसे इजीएस्ट पार्ट था इस केस में, ठीक है ना। और भी केसेस में नहीं कर सकते हम, उसमें कोई मनाही नहीं, लेकिन वो ना थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, उसमें कभी ये निकलते नहीं मोस्टली कॉमन, तो आप उसमें ट्राई ना करें, सिर्फ इस केस में ट्राई करें जिसमें आपको यूडीएल दिया हुआ है एंटायर स्पैन के लिए। तो अगर हम इसको पूरा सॉल्व करें तो हमारे एच की वैल्यू पता क्या आ जाएगी, WL square by 8h। ये आपको याद भी करना है और आपको ये सीखना भी है कैसे हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। और ये CTM कर लो इसे, कमिट टू मेमोरी, ठीक है ना, ये आपको याद करना है ये चीज, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यूडीएल के लिए आपको याद होना चाहिए कि हमने कैसे करा और ये क्या आता है हमारा हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट, ये हमारा क्या है, horizontal thrust, ठीक है ना। ये आपको आना चाहिए सब कुछ, ठीक है ना। अब आप देखो, अगर आप कोई बुक्स वगैरह उठाते हो, देखो मैं तो अपनी नॉलेज के लिए करता हूँ, ठीक है। अब कंफ्यूजन ना हो तो बुक्स में यहाँ पे ना एच को ना समटाइम्स YC भी लिया हुआ है, ऐसे सेंट्रल राइज को YC भी लिया हुआ है, तो दोनों सेम है। तो WL square by 8 YC भी अगर आपको कोई आंसर मिलता है UDL के लिए तो वो भी सही है, क्योंकि उन्होंने सेंट्रल राइज, देखो हमारा सेंट्रल राइज क्या होता है यहाँ पे, हमारा सेंट्रल राइज ये होता है एच, कोई यहाँ पे YC भी ले लेता है बुक्स वगैरह में, तो सेम ही होता है, हम बस स्मॉल एच से डोनेट करते हैं, ठीक है ना। तो अब ये हमारा ये सारा आंसर निकल गया h is equal to WL square by 8h, और यही हमारा इंपॉर्टेंट चीज थी, आपको यही याद करना और यही हमारा केस था आज का। तो यहाँ पे हमारी ये पूरी वीडियो खत्म होती है। देखो 3 पेजेस पे आंसर आ गया ये, कहाँ हम पहले 4-4 5-5 पेजेस पे करते थे और फिर उसके बाद 20-20 मिनट की वीडियो चलती थी, तो ये सिर्फ 10 से 15 मिनट की वीडियो मुश्किल से होगी और ये हमारा ये आंसर हो गया पूरा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, और ये मैं इस पर पूरा सीरीज बनाऊंगा, अभी हमने 2 हिंज आज कर लिया तो अगली बार हम 3 हिंज भी आज करेंगे, तो आप प्लीज इस चैनल के साथ जुड़े रहें और Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और लाइक एंड शेयर जरूर करें वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो। Thank you for watching.